दोस्तों, हमारी सीरीज चल रही है Kenneth Anderson की book man eaters and jungle killers और इसकी स्टोरी चल रही है the marauder of Kempekarai. कहानी के पिछले पार्ट्स प्लेलिस्ट में है, आगे की कहानी कंटिन्यू करते हैं। अब Kenneth Anderson उस tiger के इंतजार में कुएं के किनारे बैठे थे जिसने कि एक लेडी को उस कुएं के पास में ही मार दिया था, और इन्होंने दो बेट जिसमें कि बैल थे उनको दो अलग-अलग जगह पे बांधा हुआ था। पूरी रात इंतजार में बैठे रहे, tiger आया नहीं। लेकिन अब जब रात ढलने को थी, सुबह आने को थी, चंद्रमा जिसकी रोशनी में इनको सब कुछ दिखाई दे रहा था पहाड़ी के पीछे चला गया था। अब घनघोर अंधेरा था और एंडरसन को डर लग रहा था। अब एंडरसन बोलते हैं कि अंधेरे के केवल 90 मिनट बचे थे और मुझे बहुत ज्यादा नींद आ रही थी, लेकिन उसके बावजूद मैं पूरा सतर्क था क्योंकि पूरी रात मैन ईटर आया नहीं था। क्या पता वो मुझे छिप के देख रहा हो और क्या पता अब वो हमला करना चाहता हो। अब ये 90 मिनट पूरा एडवांटेज था tiger के पास, क्योंकि अंधेरा हो चुका था और जो कुएं के पास में पपीते के पेड़ का बगीचा था अब वो बिल्कुल दिखाई नहीं दे रहा था। एक काले साए की तरह से वो पपीते के पेड़ नजर आ रहे थे। अब एंडरसन सोच रहे थे कि इस वक्त मैं पूरी तरह से मैन ईटर की दया पर निर्भर हूं। अगर तो वो चार्ज करते वक्त दहाड़ेगा या गुर्राएगा तो मैं आवाज की दिशा में अंदाजे से अपनी राइफल दाग दूंगा पॉइंट ब्लैंक रेंज से, यानी कि एकदम नजदीक से। लेकिन अगर ये मैन ईटर चुपचाप आया, अगर उसने साइलेंट अटैक किया तो मुझे मालूम भी नहीं चलेगा कब मेरी मौत हो गई। अब खरगोश या फिर खरहा और चूहे जो पूरी रात पता नहीं कहां गायब हो गए थे, बिल्कुल भी हलचल नहीं कर रहे थे, अब उन्होंने अपनी हलचल शुरू कर दी थी कुएं के ही पास। अब कभी वो सूखी पत्तियों पे से गुजरते थे, कभी कुएं के ऊपर ही चढ़ जाते थे। जब पत्तियों से गुजरते थे तो सरसराहट होती थी और एंडरसन को लगता था कि आदमखोर आ गया है। एंडरसन का बड़ा ही मुश्किल वक्त चल रहा था। फॉल्स डॉन आया और चला गया, यानी कि वो रोशनी जो सुबह होने के पहले थोड़ी देर के लिए आती है और पक्षियों और इंसानों को लगता है कि सुबह हो गई, फिर वो रोशनी चली जाती है, थोड़ी देर के बाद फिर आती है।
तो अब एंडरसन को मालूम था, अब जो रोशनी आएगी वो परमानेंट होगी और मेरे सतर्क रहने का टाइम जाने वाला है। सुबह के करीब सात बजे के बाद प्रॉपर उजाला हुआ और उसके बाद Kenneth Anderson उस कुएं के पास से उठे, अपने भारी कदमों को, अपनी नींद से भरी हुई आंखों को खींचते हुए ले गए अपने टेंट की तरफ, जो उन्होंने पिच किया हुआ था दक्षिणी हिस्से में। अब एक गरम गरम चाय पी, फिर नींद ली। साढ़े दस बजे नींद खुली और उसके बाद अपने दोस्त बायरा और रंगा के साथ Kenneth Anderson चल पड़े उन बेट को देखने के लिए जिन्हें उन लोगों ने बांधा था। पहली बेट के पास पहुंचे, वो जिंदा थी, सही सलामत थी। अब जब वहां पर इंस्पेक्शन किया गया तो मालूम चला कि एक tiger आया था, पंद्रह फीट की दूरी तक आया था। कुछ देर खड़ा रहा होगा, विचार किया होगा, वापस चला गया। अब रात को जो सांबर डियर के स्टैग की अलार्म कॉल Kenneth Anderson को सुनाई पड़ रही थी, उस सांबर ने पक्का इस tiger को ही देखा था। अब जब पगमार्क को चेक किया गया तो ये उसी tiger के पगमार्क थे जिस tiger के पगमार्क Kenneth Anderson रंगा बायरा को वेस्टर्न रेंजेस में जब ये पैदल चल के आ रहे थे अपनी स्टड बेकर कार को पार्क करके, तब जो tiger के पैरों के निशान मिले थे वो यही थे। अब एंडरसन को लग रहा था कि पक्का यही tiger मैन ईटर है, क्योंकि अगर नॉर्मल tiger होता, उसके सामने बैल खड़ा था, पंद्रह फीट दूरी पर tiger खड़ा था, वो उसे मारता क्यों नहीं? क्योंकि नॉर्मल tiger तो जानवरों को ही मारता है। अब जब ये दूसरी बेट यानी कि उस बैल को देखने के लिए गए तो यहां इनके लिए आश्चर्यचकित करने वाला नजारा था। दूसरे बैल को मार दिया गया था और यहां पर जो पगमार्क मिले, ये पगमार्क सिमिलर थे जो इनको पहले मिले थे इसी जगह पे, और उन पगमार्क्स को देखकर ही उस जगह पर इन्होंने बेट को बांधा था। अब एंडरसन के सामने सवाल यह था कि क्या उस इलाके में दो tiger हैं और या फिर एक ही tiger है जो कि मैन ईटर है। तो अगर एक ही tiger है तो उसने पहले वाले बैल को क्यों नहीं मारा और दूसरे को क्यों मार दिया? यह सवाल इनके दिमाग में कौंध रहा था, लेकिन जवाब था कि आ ही नहीं रहा था। अब एंडरसन को ऐसा लग रहा था कि उस इलाके में दो tiger हैं। वो tiger जिसने कि उस बैल को नहीं मारा वो मैन ईटर है, जिसने इस वाले बैल को मार दिया ये नॉर्मल tiger है। रंगा का भी यही सोचना था और बायरा का कुछ भी सोचना नहीं था। उसे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि एक है कि दो हैं। फिर जब बायरा ने काफी सोचा तो बायरा इस नतीजे पे पहुंचा कि इस इलाके में एक ही tiger है जो कि मैन ईटर है।
पहले बैल को उसने इसलिए नहीं मारा क्योंकि उसका रंग सफ़ेद था, उसे मालूम था कि यह बैल है। और दूसरे बैल को उसने इसलिए मार दिया क्योंकि उसका रंग डार्क ब्राउन कलर का था, तो उसे शंका हो रही थी कि यह बैल है कि कोई दूसरा जंगली जानवर। लेकिन एंडरसन बोलते हैं कि जहां तक रंग का सवाल था, मेरे दिमाग में इस बारे में कोई संदेह नहीं है। tiger को रंग से फर्क नहीं पड़ता। अगर परिस्थितियां अनुकूल है, tiger को किसी बात की शंका नहीं है, तो वो जानवर का रंग देख के नहीं मारता है, क्योंकि हर जानवर tiger का शिकार ही है। tiger सशंकित तब होता है जब उसे इस बात का डर हो कि कहीं उसका ही तो शिकार नहीं किया जा रहा है, यानी कि शिकारी खुद शिकार तो नहीं बन रहा है। और ऐसा विचार आजकल tiger के मन में बहुत आ रहा है। उसका कारण है कि tiger का शिकार बहुत बढ़ चुका है, जहां देखो वहां tiger का शिकार किया जा रहा है। और प्रकृति अपने जीवों को बचाने के लिए उनके मन में रेजिस्टेंस या समझदारी पैदा कर देती है कि बच सकते हो तो बच लो, यहां तुम्हारे लिए खतरा है। और इसलिए tiger परिस्थितियों से अपने आप सीखते जा रहे हैं। अब tiger को समझ में आ जाता है कि कहीं उसका ही शिकार तो नहीं किया जा रहा, और इस पहले वाले बैल के केस में शायद tiger को समझ में आ गया था। तो एक ऐसा बैल जिसके गले में रस्सी बंधी हो, उसने tiger के मन में शंका डाल दी कि ऐसा हो नहीं सकता कि गांव वाले अपने बैल को जंगल में खुले में बांध के चले जाएं। जिस बैल को वो बाड़े में रखते हैं, कांटे लगाते हैं, उसकी सुरक्षा करते हैं। हो ना हो कुछ तो गड़बड़ है। और एक ऐसा बैल जिसके गले में रस्सी ना बांधी गई हो, सींग में रस्सी बांधी गई हो, tiger उसको मारेगा, इस बात की संभावना ज्यादा है, क्योंकि tiger के मन में विचार आता है कि क्या पता ये रस्सी इसके सींगों में फंस गई हो, जैसे कई बार झाड़ियां फंस जाती हैं। अगर किसी बैल के पैरों में रस्सी बांध दी जाए तो भी tiger उस पर अटैक कर देगा, क्योंकि उसके मन में ख्याल आएगा कि शायद इसके पैर रस्सी में उलझ गए हैं। यहां आप सबको मालूम है कि tiger गर्दन में दांत गड़ा के अपने शिकार को मारता है और उसे जानवर की गर्दन और अपने दांतों के बीच में कोई रुकावट पसंद नहीं होती, चाहे वो रस्सी ही क्यों ना हो। और ये बात उसे सशंकित कर देती है, यानी कि शक के दायरे में आ जाता है वो शिकार। अब एंडरसन बोलते हैं कि पैंथर्स यानी कि तेंदुआ, लेपर्ड, इस मामले में उतना दिमाग नहीं लगाता जितना tiger लगाता है। लेकिन फिर भी मैं कभी अगर बेट बांधता हूं तेंदुए के शिकार के लिए, तो तेंदुए के शिकार के लिए जो बेट होती है वो होता है कुत्ता।
और मैं कुत्ते के गले में पट्टा डाल के बांधना पसंद नहीं करता हूँ, क्योंकि मेरा ये मानना है कि ये बहुत ही बर्बर तरीका है। कुत्ता बहुत समझदार जानवर होता है और जब उसे ऐसे अकेले में बांध दिया जाता है तो वो जानता है कि उसके मालिक ने उसे यहाँ क्यों बांधा है। और जब तक उसका शिकारी वहां नहीं आता तब तक वो कुत्ता मेंटल टॉर्चर झेलता रहता है, यानी कि एक मौत के पहले वो कई मौत मर जाता है। एंडरसन बोलते हैं कि पहले मैं अपने कुत्तों की सुरक्षा के लिए उनके गले में बहुत चौड़ा सा पट्टा बंधवाता था जिसमें कीलें लगी होती थी और कीलें बाहर की तरफ आती थी। और जब पैंथर उस कुत्ते को पकड़ने के लिए आता था, उसकी गर्दन पकड़ता था और उसको कीलें गड़ती थी, पैंथर को कुछ समझ में नहीं आता था। वो उछलता था पीछे जाने के लिए और उतनी देर में मेरी गोली उस तेंदुए का सर्वनाश कर देती थी। लेकिन यह तरीका tiger के केस में आजमाया नहीं जा सकता है। अब एंडरसन बोलते हैं कि बीमार बेट अगर बांध दी जाए तो tiger पहचान लेता है, लेकिन बडागा ट्राइब है, अगर उनसे कोई जानवर खरीदने जाओ तो अगर उनके पास कोई बीमार जानवर है तभी वो उसे बेचते हैं। चाहे आप कोई भी कीमत दो, अगर स्वस्थ जानवर है तो वो उसे बेचेंगे नहीं। उनके यहाँ ये पाप माना जाता है कि अगर कोई स्वस्थ बैल है और उसे बेच दिया जाए तो वो उस बैल को ही बेचेंगे जो कि बीमार है, जिसके कुछ ही दिन बचे हों जिंदगी के। एंडरसन बोलते हैं कि मुझे याद है एक बार मैंने एक बैल बांध दिया था जिसे फुट एंड माउथ डिजीज थी, यानी कि खुर पका मुंह पका। तीन दिन तक उस बेट को बांधा गया। tiger वहां पे आता था, उसके पैरों के निशान मिलते थे, यहाँ तक कि उसके बैठने के निशान भी मिले थे जब वो मारने के पहले घात लगाता है। लेकिन फिर tiger ने देखा कि ये तो बहुत ज़्यादा बीमार है और इसे मारना और खाना ठीक नहीं है, तो tiger वहां से चला गया। अगली रात Kenneth Anderson के बेटे डोनाल्ड एंडरसन उस बेड के पास बैठे और वो दिन उस बैल का आखिरी दिन था। वो मर रहा था। धीरे धीरे मरते मरते उसने पूरी रात गुजार दी तड़पते तड़पते, और tiger उस दिन तो आया ही नहीं। अब शिकारियों के बीच में इस बात की बहुत बहस होती है कि क्या जानवर का कलर ये निर्धारित करता है कि tiger उसे मारेगा कि नहीं मारेगा। बहुत सारे शिकारियों का यह मानना है कि अगर सफेद रंग का बैल बांधा जाए तो tiger उसे मारना पसंद नहीं करता। एक तेंदुए के शिकारी थे पुराने समय के, जिन्होंने करीब करीब सौ तेंदुए मारे थे। उनका कहना था वो कभी भी काले रंग का बकरा या बकरी नहीं बांधते थे, क्योंकि जब जब उन्होंने काले रंग का बकरा या बकरी बांधा तो पैंथर आया, लेकिन उसने जांच पड़ताल बहुत ज्यादा की। अब Kenneth Anderson बोलते हैं कि आप में से बहुत सारे लोग ये जानना चाहते होंगे कि tiger या लेपर्ड को मारने की टेक्निक क्या होती है। अब जब हम ड्राइंग रूम में बैठ के शिकार की बातें करते हैं तो ये माना जाता है कि भाग्य बहुत बड़ा फैक्टर होता है कि आप शिकार कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे। लेकिन एंडरसन बोलते हैं कि यह भाग्य भी आपका तब साथ देता है जब आपके पास पुराना अनुभव हो, आपको पता हो कि किन परिस्थितियों में क्या किया जाना चाहिए। अब एंडरसन बोलते हैं कि अपनी कहानी पर फिर वापस आते हैं। वो जो बैल tiger ने मार दिया था, अब उसके पास एक Machan बनाने की जरूरत थी। अब हमने जो दोनों बेट बांधी थी वो Machan बनाने के लिए सूटेबल पेड़ देख के ही बांधी थी, तो पेड़ ढूंढने की कोई जरूरत नहीं थी। मेरे साथी रंगा और बायरा Machan बनाने के एक्सपर्ट थे, तो मैं कैंप की तरफ चला गया कि नींद पूरी कर लूं, और क्योंकि मैं अपने साथ एक canvas की chair लाया था, उसको पेड़ पर सेट करके बहुत ही बढ़िया Machan बना दिया रंगा और बायरा ने। अक्सर मैं चारपाई का Machan भी बनवाता हूं, लेकिन अगर आप चारपाई के Machan से canvas की chair को कंपेयर करेंगे तो चारपाई बड़ी कंफर्टेबल होती है, आप कंफर्टेबल होके बैठ सकते हैं, लेकिन canvas की chair को कैरी करना बहुत आसान होता है और उसका Machan बनाना तो बहुत ज़्यादा ही आसान होता है। शाम के पाँच बजे मैं वापस आ गया, पूरी रात के लिए तैयार होके आया था और मैंने उस चेयर पर बैठ के अपनी पोजीशन ले ली। अब जिस जगह पर यह पेड़ था ये वेस्टर्न घाट में था, और जो केम्पेकराई गांव था वहां पर जब चंद्रमा की किरणें आती थीं उससे पहले यहां पर आ जाती थीं, क्योंकि पिछली रात Kenneth Anderson Kempekarai के एक कुएं के किनारे बैठे थे। तो यहां पर एडवांटेज ये हुआ कि जैसे ही सूरज ढला, थोड़ी ही देर बाद चंद्रमा नजर आ गया, तो अंधेरा कोई बहुत ज्यादा प्रॉब्लम नहीं था। अब रात के आठ बजे तक ऐसा कुछ खास हुआ नहीं कि जो कि बताया जाए। मुझे अचानक से मालूम चला कि tiger मेरे नीचे ही खड़ा है। वो कब आया, कहां से आया, मुझे नहीं मालूम। अब जिस रास्ते पर Kenneth Anderson निगाह रखे हुए थे उस रास्ते से तो tiger नहीं आया था, क्योंकि ये बड़े चौकन्ने थे। अब tiger जब उनके पेड़ के नीचे आया था तो उसने अपना शरीर पेड़ के तने पर रगड़ा था, और ऐसा करते वक्त उसने पेड़ के ऊपर भी देखा था और उसे मालूम चल गया था कि कोई तो है जो बैठा है पेड़ के ऊपर। अब जैसे ही tiger को मेरी प्रेजेंस के बारे में मालूम चला, वो अपने पिछले पैरों पर खड़ा हुआ, अगले पैर पेड़ के ऊपर लगाए और अपने पंजों से पेड़ के ऊपर चढ़ने की कोशिश करने लगा। किस्मत की बात थी कि जो हमने पेड़ चुना था उसका तना एकदम सीधा था और उसकी जो पहली फोर्क थी, यानी जो पहली डाल थी, वो पंद्रह फीट के बाहर थी। अब क्योंकि ये मैन Eater tiger था, अगर कोई दूसरा tiger होता तो उसे जब मालूम चलता कि यहाँ पर इंसान बैठा है तो वो जगह छोड़ के चला जाता, लेकिन ये था मैन ईटर। अब एंडरसन ने अपने पैर एक तरफ कर लिए कि कहीं गोली उनके ही पैर पे ना लग जाए, लेकिन उन्होंने पैर गलत डायरेक्शन में मोड़े थे। tiger उनके दाएँ साइड था, तो जल्दी ही उन्होंने अपनी गलती सुधारी, पैर को tiger के उल्टे डायरेक्शन में मोड़ा, लेकिन अब बंदूक लगानी पड़ी उन्हें अपने बाएँ कंधे पर। अब एंडरसन बोलते हैं कि मैं पंद्रह फीट की ऊंचाई पर बैठा था। अब एक नॉर्मल tiger की लेंथ होती है नाइन फीट। अगर उसमें से पूंछ की लंबाई हटा दी जाए, जो कि करीब तीन फीट की होती है, और उसमें उसके हाथों की लंबाई जोड़ दी जाए जो उसने फैला रखे थे, तो करीब करीब आठ फीट की लंबाई मानी जाएगी। यानी पंद्रह फीट से आठ फीट आप घटा दीजिए तो बच गए सात फीट। यानी tiger और मेरे बीच का फासला था सात फीट का। अब क्योंकि ये मैन Eater tiger था और बहुत ज्यादा उत्सुक था इंसानी शिकार को पकड़ने के लिए, तो वो पेड़ पे करीब सात फीट ही चढ़ चुका था। यानी tiger के पंजे मेरी कुर्सी तक पहुँच गए थे और पहुँच क्या गए थे, कैनवास में भी गड़ गए थे और कैनवास में गड़ने के साथ मेरे पैंट में भी गड़ रहे थे। लेकिन इस प्रक्रिया के दौरान tiger का बैलेंस गड़बड़ हो गया और वो नीचे जमीन पे गिर गया, क्योंकि कैनवास की चेयर में tiger के नाखून टच हो रहे थे और अपना पिछवाड़ा बचाने के चक्कर में tiger के नाखूनों से एंडरसन कुर्सी के हत्थों से ऊपर उठ गए थे और इसलिए उनका बैलेंस भी गड़बड़ हो रहा था। वो तो किस्मत अच्छी थी कि राइफल छूट के नीचे नहीं गिरी। अब ये जग जाहिर बात है कि tiger हो चाहे लेपर्ड हो, भले ही वो मैन ईटर बन जाए, इंसान का शिकार क्यों ना कर रहे हों, शिकार हमेशा पीछे से करते हैं, चेहरे की तरफ से आना पसंद नहीं करते। बहुत ही रेयर केसेस में ऐसा हुआ है कि tiger जिसकी की उपस्थिति उसके शिकार होने वाले व्यक्ति को मालूम चल चुकी हो, उसने सामने से आके अटैक किया हो। तो जैसे ही वो मैन ईटर नीचे गिरा, उसे मालूम चल चुका था कि उसकी प्रेजेंस इंसान को मालूम चल चुकी है। उसने एक गुर्राहट निकाली, झटका दिया, कूद के झाड़ियों में गायब हो गया। अब एंडरसन बोलते हैं कि मुझे नहीं मालूम क्या भाग्य था, अच्छा भाग्य था कि नहीं, क्योंकि जब tiger नीचे गिरा, हो सकता है मैं गिर जाता, मेरी राइफल गिर जाती, या मैं स्ट्रेट शॉट मारता नीचे, जो कि उसको लगता नहीं। लेकिन जैसे वो tiger आया था वैसे ही गायब हो गया, पलक झपकते ही मालूम ही नहीं चला। अब एंडरसन बोलते हैं मेरी पोजीशन रिवील हो चुकी थी, अब चुपचाप बिना हिले डुले बैठने की कोई ज़रूरत नहीं थी। अब उन्होंने उठ के देखा कुर्सी में क्या नुकसान हुआ है, तो करीब तीन चार इंच के tiger के पंजों के रगड़ खाने के निशान थे। मेरे पैंट में भी हल्के हल्के वो पंजे गड़ गए थे, बहुत ही कम, लेकिन मेरे शरीर में भी खरोच आ गई थी, हल्का हल्का मांस निकल आया था। अब बहुत सारे लोग बहुत सारी बातें करेंगे, लेकिन मैं आपको एक बता दूं कि tiger के जो नाखून होते हैं उनमें बैक्टीरिया बहुत ज़्यादा भरे होते हैं, क्योंकि वो मांस खाते हैं, वो मांस सड़ता है और बैक्टीरिया डेवलप हो जाते हैं। मैन ईटर भी वैसा ही tiger होता है जिसके अंदर बैक्टीरिया होते हैं, भले ही वो इंसान को खाता है, लेकिन मांस तो मांस है। अब मेरी चेयर का जो कैनवास था वो भी इतना मोटा नहीं था, मेरी जो पैंट थी उसका कपड़ा भी इतना मोटा नहीं था कि वो इन्फेक्शन को रोक पाते। इस बात की पूरी संभावना थी कि मुझे इन्फेक्शन हो जाता। अब एंडरसन बोलते हैं मैं अपने साथ फर्स्ट एड किट लेके आया था और जिसमें पेनिसिलिन भी थी, मेरे पास सिरिंज भी थी, लेकिन ये सब सामान मेरे कैंप में रखा था और कैंप यहाँ से दो मील की दूरी पर था। अब मुझे ये डिसीजन लेना था कि फ़ौरन जाऊं इन्फेक्शन को बचाने के लिए या सुबह का इंतज़ार करूं। अब सुबह दस घंटे बाद होने वाली थी, इन्फेक्शन मेरे ब्लड में फैल जाता, तो अभी जाना ही ठीक था। लेकिन अगर अभी जाता तो रास्ते में मैन ईटर के अटैक की बहुत ज़्यादा संभावना थी, क्योंकि दो मील का रास्ता था और जंगल का रास्ता था और वहीं पर था मैन ईटर। लेकिन अगर मैन ईटर के हमले से डरूंगा तो मुझे सेप्सिस हो जाएगा, वो ज़्यादा बड़ा खतरा है जिसका कि इलाज नहीं है। तो एंडरसन ने डिसाइड किया कि वो सेप्टिक का खतरा बर्दाश्त नहीं करेंगे, वो मैन ईटर का खतरा बर्दाश्त कर सकते हैं। तो उन्होंने अपनी बंदूक रस्सी में टांग के नीचे लटका दी। बंदूक टांगने के लिए वो रस्सी लेकर ही आए थे। अब एंडरसन जल्दी जल्दी नीचे उतरे और वो ये सोच रहे थे कि मैन ईटर इतनी जल्दी दूसरे हमले की हिम्मत नहीं जुटा पाएगा। अब जब एंडरसन नीचे उतरे तो उन्होंने अपनी पीठ को पेड़ के तने से टिका दिया कि कहीं पीछे से tiger हमला ना कर दे। अब जल्दी जल्दी रस्सी से उन्होंने बंदूक खोली। अब वहां पर ऐसी शांति थी जैसी शांति कब्रिस्तान में होती है।
कोई भी जानवर जरा सी भी हलचल नहीं कर रहा था कि मुझे मालूम चल जाए कि किस तरफ से वो हमलावर आने वाला है। अब मुझे नहीं पता था कि वो मैन Eater tiger दस मील की दूरी पर है या पास की ही किसी झाड़ी में छिपा है। बहुत ही बढ़िया चांदनी रात थी। एक एक पत्ता, एक एक घास का तिनका नजर आ रहा था। जब वो हवा की वजह से हिलता था तो भी वो पत्ता हिलता हुआ नजर आता था। अब एंडरसन उस रास्ते पर चल पड़े जिस रास्ते पर ये निगाह रख के बैठे थे, लेकिन tiger वहां से आया नहीं था। ये रास्ता कैंपे कराई की तरफ जाता था और क्योंकि ये पहाड़ी रास्ता था, कहीं पर यह पंद्रह फीट चौड़ा था और कहीं पर एक गज चौड़ा भी नहीं था। कहीं कहीं पर ऊंची घास थी और कहीं कहीं पर घनी लेंटाना की झाड़ियां। अब रास्ते में भी हवा की वजह से पत्तियां हिल रही थीं और उसकी वजह से ध्यान भंग हो रहा था Kenneth Anderson का। हर पत्ती हिलती थी तो लगता था मैन ईटर आया। अब एंडरसन बोलते हैं, ये वो परिस्थिति होती है जब अपने दिल की धड़कन आप सुन पाते हो। ऐसा लगता है कि आपका हार्ट जो रिब केज है उससे निकल के बाहर कूदना चाहता है। आपकी एक एक नस फटने की तैयारी कर रही होती है क्योंकि उससे टेंशन बर्दाश्त नहीं होता। अब आपकी नसें, आपका दिमाग आपको बोल रहा होता है कि भागो, यहाँ खतरा है, और आप भागते नहीं हो। तो फिर दिमाग बोलता है कि भागते नहीं हो तो दाएं बाएं ही देख लो, क्योंकि तुम खुद तो जाओगे, मैं भी जाऊंगा तुम्हारे साथ। लेकिन अगर आप जंगल में जाते हैं तो आपको अपने डर पर काबू करना पड़ेगा। अगर आप पैनिक हो जाएंगे तो आपका दिमाग सही तरीके से काम नहीं करेगा, और जब दिमाग सही तरीके से काम नहीं करेगा तो आप सही तरीके से प्लानिंग नहीं कर पाओगे और आप बन जाओगे शिकार। बस आप एक बात को ध्यान रखिए, कदम बढ़ाने के पहले देख लीजिए कि कहीं आपके आगे की झाड़ी में tiger तो नहीं बैठा है। अब पीछे से अटैक करने के लिए tiger को कुछ ना कुछ आवाज करनी पड़ेगी, क्योंकि जहां से आपने कदम बढ़ाया है वहां tiger था नहीं, और अगर पीछे था तो पीछे से आने में टाइम लगेगा। तो सबसे ज्यादा समझदारी होती है कि पहले आगे देखो, एक एक परछाई की तहकीकात करो, अपनी बंदूक को कॉक करके रखो, कंधे पे लगाने की जरूरत नहीं है, क्या पता लोअर शॉट मारना पड़े, हो सकता है अपने हिप पर लगा के आपको गोली चलानी पड़े। और कोई भी शिकारी हो, चाहे वो इंसान हो चाहे वो जानवर, शिकार करते वक्त अपनी प्रेजेंस को एडवर्टाइज नहीं करता, यानी अपनी उपस्थिति की घोषणा नहीं करता। और अगर वो ऐसा करता है तो शिकारी खुद शिकार बन जाता है। अब अगर आपका शिकार घायल है तो शायद आप एक गुर्राहट सुन लोगे, लेकिन अगर उसने आपके ऊपर चार्ज कर दिया तब आप सुनोगे खतरनाक वुफ की आवाज। लेकिन अगर वो मैन ईटर है तो आप कोई आवाज नहीं सुनोगे।
पलक झपकते ही वो आपके ऊपर होगा। इतने सन्नाटे में, इतनी शांति के साथ आएगा कि आपको मालूम भी नहीं चलेगा। और शांति किसी हथनी का नाम नहीं है। कैंप कराई से करीब एक चौथाई मील के पहले बहुत सारे बोल्डर्स पड़े हुए हैं रास्ते के दोनों तरफ। अब जब Kenneth Anderson रात को जा रहे थे कैंप की तरफ, तो ये सबसे खतरनाक इलाका था जो कि उनके मन में आ रहा था, क्योंकि tiger किसी भी बोल्डर के पीछे बड़े ही आराम से छिप सकता था। लेकिन एंडरसन सोच रहे थे कि जब उन्होंने tiger को जाते हुए देखा था तो वो दूसरे डायरेक्शन में गया था। इतनी जल्दी वो वहां से यहां शायद आ नहीं सकता, और बस यही वो शायद था जिसके भरोसे पर Kenneth Anderson उन बोल्डर्स के बीच से निकलते जा रहे थे। और शायद वो शायद सही था, tiger वहां पर नहीं था। Kenneth Anderson कैंपे कराई पहुंच गए और उसके बाद पहुंच गए अपने कैंप में, यानी कि टेंट में। रंगा और बायरा दोनों जग रहे थे। वो हमेशा जगते हैं जब मैं कहीं बाहर जाता हूं शिकार पर, क्योंकि कभी भी मुझे उनकी जरूरत पड़ सकती है। अब मैंने उनसे कहा, आग जलाओ और थोड़ा पानी गर्म करो। उसके बाद मैंने कॉफ़ी पी। उसके बाद मुझे ट्रीटमेंट करना था अपना हाइपोडर्मिक, जिसको कि इन्होंने गर्म पानी में स्टरलाइज किया। और उसके बाद आठ लाख यूनिट मिक्स करने के बाद प्रोकेन पेनिसिलिन का एक शॉट, यानी कि इंजेक्शन अपने आप को लगाया। अब इन्होंने कहा रंगा और बायरा से कि एक कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन बनाओ पोटेशियम परमैंगनेट का, जिसे कि लाल दवाई भी बोलते हैं, और उससे जख्म को अच्छे से साफ करो। उसके बाद सल्फोनोमाइड ऑइंटमेंट से ट्रीटमेंट किया उस घाव का। अब हिप्स में जहां पर नाखून लगे थे वहां पर बैंडेज नहीं किया जा सकता था, तो ये सोने चले गए इस उम्मीद के साथ कि अब tiger के पंजे इनका कुछ नुकसान नहीं करेंगे। अब एंडरसन काफी थके हुए थे, नींद भी ठीक से आई नहीं थी। सुबह नौ बजे के बाद इनकी आंख खुली। अब किसी भी जंगल में सुबह नौ बजे उठना बहुत लेट माना जाता है, क्योंकि जो भी जंगल में रुकता है वो सनराइज के पहले उठ जाता है। अब जब ये उठे तो देखा इनके घाव में दर्द नहीं हो रहा था, यानी कि घाव ठीक हो रहा था। अब चार लाख पेनिसिलिन इन्होंने सीरीज में फिर डाली, फिर अपने आप को इंजेक्शन लगाया और उसके बाद इन्होंने लिया ब्रेकफास्ट। अब नाश्ता करने के बाद एंडरसन चल पड़े उस बैल की तरफ जिसे कि tiger ने मारा नहीं था।
वो उस जगह पहुंचे जहां रात पेड़ पर इन्होंने बिताई थी और tiger ने इन्हें खरोंच दिया था। वहां पर tiger के दोबारा आने के निशान थे नहीं, यानी कि उस मरे हुए बैल को भी tiger खाने नहीं आया था। वो इंसान की प्रेजेंस से डर गया था। अब जो पेड़ के ऊपर नाखून के खरोंचने के निशान थे और जमीन पर जो पगमार्क थे, उससे इनको मालूम चला ये वही पगमार्क थे जो इन्होंने आते वक्त देखे थे रंगा और बायरा के साथ। अब सेलम के जो जंगल हैं वो नीलगिरी, कोयम्बटूर और चित्तूर डिस्ट्रिक्ट के जंगलों से अलग है। यहाँ के जंगलों में कांटेदार झाड़ियाँ बहुत हैं, जिसमें वेटेबिट झाड़ियाँ और लैंटाना तो है ही। वैली के पास में बांस के झुरमुट बहुत ज्यादा है। तो कुल मिला के चाहे वो झाड़ी हो चाहे वो बांस का झुरमुट हो, tiger के छिपने के लिए बहुत अच्छी जगह है और उनके बीच से रास्ता बना के चलना थोड़ा मुश्किल काम है। अब क्योंकि जो बांस के पत्ते भी पड़े होते हैं बांस के झुरमुट के पास में, जब इंसान उस पर चलता है तो आवाज होती है, लेकिन जब कार्निवोरस जानवर उस पर चलता है तो वो आवाज नहीं करता। वो अपना पैर रखने के पहले सोचता है कि कहाँ पैर रखना है, अंदाजा लगाता है और फिर पैर रखता नहीं है, बड़े ही आराम से प्लेस करता है। और उसकी निगाहें घात लगा के सामने वाले शिकार पर होती हैं, लेकिन उसके बावजूद जहां उसने अपना अगला पैर रखा था ठीक उस जगह पर रखता है वो अपना पिछला पैर। और अगला पैर रखने के लिए उसे जरूरत नहीं होती आंखों की, क्योंकि अगले पैर में उसके विस्कर्स होते हैं, tiger की तीसरी आंख। वो उनसे छू के पता लगा लेता है कि कहाँ आवाज होगी कहाँ नहीं, वहां रखता है पैर। अब जो इंसान tiger को जंगल में ढूंढ रहा है उसे आसपास भी निगाह रखनी होती है और उसके बाद अपना कदम कहाँ रखना है वो भी देखना पड़ता है, और ये इंसान को आंखों से करना पड़ता है। इंसान के पैरों में विस्कर्स नहीं है। अगर एक टहनी भी आपके पैर के नीचे आ गई या एक सूखी पत्ती और उसने जो आवाज की, आपका काम खराब हो जाएगा। और वेटेबिट झाड़ियां, इनसे तो आपके बच के चलना ही पड़ेगा। कहीं पे भी टच हो गई आपका मांस फाड़ देगी। और अगर आप इतने बड़े बेवकूफ हो कि जंगल में शॉर्ट्स पहन के जाते हो तो आपका कुछ नहीं हो सकता। और अगर आप मैन ईटर को ढूंढने जा रहे हो तो इन सब कांटों से आपका ध्यान डाइवर्ट हो जाएगा और जो tiger आपके ऊपर घात लगाए है उसका ध्यान कांटों से भी भंग नहीं होगा। अब जिस इलाके में एंडरसन ढूंढ रहे थे tiger को, बहुत ज्यादा कटीला था, तो ये वापस कैंप पे कराई आ गए। और जो उस गांव के बुजुर्ग लोग थे उनके साथ इन्होंने एक मीटिंग ऑर्गेनाइज करी और उनसे चर्चा की उस tiger के बारे में। तो इन्हें मालूम चला कि ये मैन ईटर एक मेल tiger है और बहुत ज़्यादा बड़े साइज का नहीं है, एवरेज साइज का tiger ही है। जनरली यहाँ की पहाड़ियों का जो पश्चिमी किनारा है, उन पर रेगुलरली चलता हुआ पाया जाता है। वो बैल के मांस को पसंद नहीं करता है। अब जब ये बात मालूम चली कि बैल के मांस को पसंद नहीं करता है तो एंडरसन और उनकी टीम, यानी कि रंगा और बायरा, इस बात पर विचार मग्न हो गए कि लगता है यहाँ पर एक tiger और है, क्योंकि बैल तो उसने मारा है और खाने भी आया था। तो अब एंडरसन करीब करीब उसी नतीजे पे पहुँच गए जो पहले दिन रंगा और बायरा के साथ इनका डिस्कशन हुआ था। या तो इंतज़ार किया जाए कि वो tiger किसी इंसान को मारे और या फिर ह्यूमन बेट यूज़ की जाए, यानी कि इंसान को चारा बना के उस tiger को अट्रैक्ट किया जाए। एक दो जगह पे बैल भी बाँध दिए जाएँ ताकि हमें यह मालूम चल पाए कि इस इलाके में एक ही tiger है या दो tiger है। अब क्योंकि tiger ने नाखून मार दिए थे Kenneth Anderson के हिप्स पर तो ये पंद्रह मिनट से ज़्यादा बैठ नहीं पाते थे। तो एंडरसन ने सोचा, अगर मैं शिकारी के रूप में बैठूँगा तो मुझे चुपचाप बैठना होगा, हिलना डुलना नहीं होगा और ऐसा उनकी चोट करने नहीं देगी। लेकिन अगर एक बेट के रूप में बैठना है तो उसके लिए शांत बैठने की कोई ज़रूरत नहीं। उसमें तो जितना हिलोगे डुलोगे, उतना tiger अट्रैक्ट होगा। हालाँकि अगर एक ही जगह बैठ जाए तो घाव भी ठीक से भरेगा नहीं, और ये चाहते थे कि वो घाव जल्दी से जल्दी भर जाए। अब एक तरीका था कि या तो ये खड़े रहें और या फिर लेट जाए। पूरी रात खड़े रहना संभव था नहीं, तो उन्होंने डिसाइड किया कि ये लेट जाएँगे। अब इन्होंने जो ये प्लान बनाया था, ये बड़ा ही खतरनाक प्लान था, और क्यों था खतरनाक ये अभी आपको मालूम चल जाएगा। एंडरसन बोलते हैं, मैंने अभी आपको बताया कि वेस्टर्न रेंजेस में बहुत सारे बाँस है, कटीली झाड़ियाँ हैं, छोटी छोटी स्ट्रीम्स भी हैं, पत्थर हैं, बोल्डर हैं। अब जो इन नदियों का किनारा था, छोटी छोटी स्ट्रीम्स का किनारा था, वहाँ बहुत सारे बड़े बड़े पत्थर थे और वो एंडरसन के प्लान के हिसाब से परफेक्ट थे। अब ये छोटी छोटी स्ट्रीम्स क्रॉस करनी थी उस रास्ते से जहाँ पर ये एक रात पहले पेड़ पर बैठे थे और tiger ने इनको पंजा मार दिया था। अब एंडरसन का इरादा था कि जो नदी के किनारे भुरभुरी रेत है उसमें एक गड्ढा खोद दिया जाए और गाँव में जो दो बैलगाड़ी हैं उनमें से एक बैलगाड़ी का पहिया निकाल लिया जाए और उस गड्ढे के ऊपर उस पहिए को रख दिया जाए। यानी कि अंदर एंडरसन, ऊपर पहिया और उसके ऊपर संभावना थी आने की tiger की। इस बैलगाड़ी के पहिए के ऊपर बड़े बड़े बोल्डर्स रखे जाने थे, उसके बाद छोटे पत्थर, पत्तियां, इसको पूरी तरह से छिपा दिया जाना था कि ये मालूम ना चले कि यहाँ पर बैलगाड़ी का पहिया है। अब इन्होंने प्लान किया था कि एक इंसान का पुतला भी वहीं पर रखा जाना था और जो बैलगाड़ी का पहिया था उसको एक तरफ से उठा के रखा जाना था जिस तरफ वो पुतला था, यानी कि जब tiger पुतले के पास आता तो एंडरसन उठी हुई साइड से अपनी राइफल निकालते और कर देते काम तमाम उस tiger का। अब एंडरसन बोलते हैं कि जो लोग भारत के बाहर से इस किताब को पढ़ रहे हैं या सुन रहे हैं, उन्हें शायद मालूम नहीं होगा कि बैलगाड़ी का पहिया कैसा होता है। इसका डायमीटर फाइव फीट का होता है, बहुत मोटी लकड़ी का बना होता है और इसके चारों तरफ एक लोहे का टायर सा लगा होता है जो कि मजबूती से इसको पकड़ के रखता है। दोस्तों, जो ये टायर है शायद इसको हाल बोलते हैं, जहां तक मुझे नाम याद आ रहा है। और इसको जब बैलगाड़ी पे चढ़ाया जाता था पहले, तो इसको बहुत गर्म किया जाता था। गर्म करने से वो फैल जाता था, फिर उसको फिट कर देते थे लकड़ी के ऊपर और फिर पानी डालते थे तो वो लकड़ी पर सेट हो जाता था। इसकी वजह से बैलगाड़ी कैसी भी सरफेस पे चले उसका पहिया खराब नहीं होता था। और इस पहिए में बहुत सारे लकड़ी के स्पोक्स लगे होते हैं जो कि एक जाली का काम करेंगे गड्ढे के ऊपर रखने पर, यानी कि ग्रिल का काम करेंगे। और इस पहिए के बीच में एक धुरी होती है जिसमें लोहे का एक्सल लगा होता है और जिसमें कील निकले होते हैं लोहे के दोनों तरफ, जिससे कि बैलगाड़ी का पहिया चलता है। अब जो वो कील सी निकली होती है उसमें भी एक दूसरी कील फंसाई होती है ताकि बैलगाड़ी का पहिया चलते चलते उस कील से बाहर ना निकल जाए। अंदर की तरफ जो बैलगाड़ी का फ्रेम होता है, जिसे काफी मोटा बनाया जाता है, वो पहिए को अंदर जाने नहीं देता। अब इसमें पहिए में पुरानी गाड़ी का इस्तेमाल किया हुआ ग्रीस लगाया जाता है या फिर इंजन ऑयल, और ऐसा हर पंद्रह दिन में किया जाता है। और वो जो ऑयल है बैलगाड़ी में ही रखा होता है, किसी बैल के सींग जो कि हॉलो होता है उसमें ऑयल भर के बैलगाड़ी में कहीं ना कहीं लटक रहा होता है। जब जरूरत पड़ती है वहां से निकाल के बैलगाड़ी की सर्विसिंग कर दी जाती है। अब उस दिन बैलगाड़ी का पहिया वहां पे ले जाया जाए और फिट किया जाए, इतना टाइम था नहीं, तो ये दूसरे कामों में बिजी हो गए। इन्होंने गांव से पुराने कपड़े इकट्ठे करने शुरू कर दिए। उस गांव में कोई पैंट पहनता नहीं था, तो मैंने अपनी पैंट दे दी। बांस से बांध बांध के एक इंसान का पुतला तैयार किया गया। अब इस बात की भी संभावना थी कि tiger पैंट को पहचानता नहीं, क्योंकि उसने जितने भी आदमी वहां देखे थे वो पैंट नहीं पहनते थे, धोती पहनते थे। तो पैंट के ऊपर इन्होंने धोती बांध दी, कुछ उसी अंदाज में जिस अंदाज में यहाँ के लोग धोती पहनते थे। अब ऊपरी हिस्से में इन्होंने कुछ फटे हुए कपड़े पहना दिए और उसके ऊपर से पहना दिया एक फटा हुआ कोट। अब जो उस डमी का सिर बनाया गया इसमें बहुत ज़्यादा कलाकारी की गई। एक बड़े से नारियल को रख के उसमें डिज़ाइन बना के सिर की आकृति दी गई। अब भारतीय महिलाएँ कभी कभी सजने संवरने के दौरान अपने असली बालों में नकली बाल भी लगाती हैं। उसमें बहुत सारे फूल और तरह तरह की चीज़ें भी लगाती हैं। गाँव से एक महिला से हमें नकली बाल मिल गए। उसको हमने नारियल के ऊपर बहुत अच्छे से लगा दिया, ये दिखाने के लिए ताकि tiger को लगे कि ये आदमी तो लंबे बालों वाला है। बाल लगाने के बाद एक पगड़ी भी बाँध दी गई नारियल के ऊपर और पैरों में डमी को चप्पल पहना दी गई। अब एंडरसन बोलते हैं कि जैसा मैंने पहले भी बताया है कि tiger के पास सूंघने की शक्ति नहीं होती तो उसे यह मालूम नहीं चलने वाला था कि यह डमी है कि इंसान है। हाँ अगर tiger ज़्यादा चालाकी दिखाएगा तो शायद वो इस बात को पकड़ लेगा कि ये डमी हिल क्यों नहीं रही है, एकदम चुपचाप कैसे बैठी है। अब अगले दिन सुबह एंडरसन ने अपने घाव में दोबारा ड्रेसिंग करी और पेनिसिलिन का एक शॉट और लगाया और इन्हें इस बात की खुशी थी कि इनके घाव में कोई इन्फेक्शन नहीं फैल रहा था। सुबह के आठ बजे करीब छह लोग जो कि अपनी इच्छा से एंडरसन उनकी टीम की मदद करना चाह रहे थे, बैलगाड़ी के पहिए को लेके उस जगह पर चले जहाँ एंडरसन उसे रखना चाहते थे। यहाँ पर एंडरसन ने चार बाई चार का एक गड्ढा खोदा। गड्ढा खोदना कोई मुश्किल काम नहीं था क्योंकि नदी के किनारे के रेतीले हिस्से पर यह गड्ढा खोदा जा रहा था। जैसे जैसे गड्ढा खोदते गए, अंदर नमी बढ़ती गई तो उसके लिए हमने बहुत सारी घास तोड़ी, उसके अंदर डाल दी ताकि वो नमी को सोख ले। अब जब गड्ढे के अंदर एंडरसन ने बैठ के देखा तो उन्हें मालूम चला कि ये सिर्फ़ उकड़ू अपने आप को समेटे हुए बैठ सकते हैं। ये बहुत ही अनकंफर्टेबल पोजीशन थी, क्योंकि एंडरसन अपने हिप्स पर बैठना नहीं चाहते थे, क्योंकि चोट लगी थी। तो उस हिसाब से ये एंडरसन के लिए बेटर आइडिया था। अब जो पुतला तैयार किया था, उसको इन्होंने ऐसे रखा कि उसकी पीठ थी इमली के पेड़ से सटी हुई। उसके पैर इस तरीके से बाहर निकाल दिए गए कि अगर tiger पीछे से भी आएगा तो उसे मालूम चल जाएगा कि इस पेड़ के पीछे कोई इंसान बैठा है। अब उसके बाद बहुत सारे बोल्डर्स इकट्ठा किए गए। रंगा और बायरा ने ये काम किया। उस बैलगाड़ी के पहिए को छिपाने के लिए सामान इकट्ठा किया गया और उस दौरान मैं अपनी राइफल लेके रखवाली कर रहा था। तो दोस्तों, इस एपिसोड में इतना ही। बाकी की कहानी कंटिन्यू करेंगे अगले एपिसोड में। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए फिर मिलते हैं। तब तक के लिए ऑल the best. Vande Mataram.